आज के वीडियो में कीटों का आर्थिक महत्व अर्थात economic importance of insects के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो कीट वर्ग अथवा इंसेक्टा क्लास जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग है, जंतु जगत का सबसे बड़ा क्लास है। और लगभग जो 15 लाख ज्ञात जंतु जातियां पाई जाती हैं, इनमें से 10 लाख कीटों की हैं, 10 लाख कीटों की हैं। आपको बता दें कि कीटों का अध्ययन जंतु विज्ञान की शाखा एंटोमोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, एंटोमोलॉजी के अंतर्गत, और इसे कीट शास्त्र भी कहा जाता है। अगर ऑप्शन में कीट शास्त्र आ जाए तो बताएंगे कीटों का अध्ययन जंतु विज्ञान की शाखा कीट शास्त्र अथवा एंटोमोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। और मानव में यानी मानव जीवन से संबंधित कीटों को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला हानिकारक कीट यानी हार्मफुल insects और दूसरा लाभदायक कीट यानी बेनिफिशियल insects. तो देखिए दो भागों में बांटा गया है, हानिकारक कीट और लाभदायक कीट। लेकिन हम लोग पहले लाभदायक कीटों को समझेंगे, इसके बाद हानिकारक कीटों को समझेंगे। तो लाभदायक या बेनिफिशियल insects के अंतर्गत मधुमक्खी, मधुमक्खी से शहद व मोम मिलता है, हम सभी लोग जानते हैं। और अधिक मधुमक्खी के बारे में जानकारी करने के लिए हमारे चैनल में मधुमक्खी पर ही एक वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के वो देखिए, अच्छे समझ में आ जाएगा। तो ये जो मधुमक्खियां होती हैं ये परागण में सहायता करती हैं या पॉलिनेशन में हेल्प करती हैं। और आपको बता दें जो मधुमक्खी होती है, मधुमक्खी की कॉलोनी में तीन प्रकार के सदस्य होते हैं, तीन प्रकार के, जिनमें से रानी, श्रमिक और नर पाया जाता है या ड्रोन पाया जाता है। इनमें से जो ड्रोन है, ड्रोन का निर्माण रानी के द्वारा दिए गए अनिषेचित अंडे से होता है। जो अनिषेचित अंडा होता है उससे ड्रोन का निर्माण होता है या नर का निर्माण होता है, जबकि अन्य दोनों निषेचित अंडे से विकसित होती हैं। और आपको बताते चलें कि मधुमक्खी की कॉलोनी में जो तीन प्रकार के सदस्य होते हैं, जैसे ड्रोन है तो ये जनन योग्य नर होता है, फर्टाइल मेल होता है। जो रानी है ये जनन योग्य मादा होती है, फर्टाइल फीमेल होती है। और जो श्रमिक होते हैं, जो वर्कर होते हैं, ये बंध मादाएं होती हैं, बंध यानी स्ट्राइल फीमेल होती हैं, स्ट्राइल पॉइंट बी नोटेड। आपको बता दें कि जो शहद की मक्खी होती है, जो हनी बी होती है, इसमें दो प्रकार के नृत्य देखे गए हैं या दो प्रकार के डांस देखे गए हैं। ये उनकी भाषा होती है जिसके माध्यम से ये संदेश पहुंचाते हैं, यानी डांस के माध्यम से संदेश को पहुंचाती हैं। ये संदेश भोजन के स्रोत को बताने के लिए होता है, भोजन के स्रोत को। यदि स्रोत नजदीक होता है तो ये गोलाकार नृत्य करती हैं। अगर भोजन का स्रोत नजदीक है, पास में है, तो गोलाकार नृत्य करती हैं या राउंड डांस करती हैं।
और यदि यह दूर है, यानी भोजन का स्रोत दूर है, तो ये वैगल नृत्य करते हैं या दुम अभिदोलन नृत्य करती हैं, दुम अभिदोलन नृत्य। फिर लाभदायक कीटों में दूसरा है रेशम कीट। तो रेशम कीट या इसे बॉम्बेक्स मोरी कहा जाता है, बॉम्बेक्स मोरी, इससे वास्तविक रेशम प्राप्त होता है और लार्वा की लार ग्रंथियां धागे के रूप में रेशम का स्रावण करती हैं तथा इसके चारों ओर कोकून बना देती हैं। धागे के रूप में रेशम का स्रावण करती हैं और चारों तरफ कोकून बना देती हैं। और इसके सिल्क में फाइब्रोइन प्रोटीन के जो तंतु होते हैं वे सेरेसिन के द्वारा चिपके रहते हैं। फाइब्रोइन प्रोटीन के तंतु सेरेसिन के द्वारा चिपके रहते हैं। आपको बता दें कि रेशम सिल्क मॉथ या रेशम कीट के जीवन चक्र में कोकून जो होता है, जो प्यूपा अवस्था होती है उससे प्राप्त होता है। यानी रेशम किससे प्राप्त होता है? तो रेशम कीट के प्यूपा अवस्था से प्राप्त होता है। हालांकि जो सिल्क है इसका निर्माण कैटरपिलर लार्वा के ग्रंथियों के द्वारा स्रावित पदार्थ होता है उससे निकलता है। रेशम कीट जो होता है या सिल्क मॉथ जो होता है, इसकी लार ग्रंथियां सिल्क ग्रंथियों में रूपांतरित हो जाती हैं या बदल जाती हैं। और यहीं पर बताते चलें कि मलबरी रेशम ही सबसे अच्छा रेशम माना जाता है। मलबरी रेशम सबसे अच्छा रेशम माना जाता है, जो कि बॉम्बेक्स मोरी नामक कीट से प्राप्त होता है। मलबरी रेशम किससे प्राप्त होता है? बॉम्बेक्स मोरी नामक कीट से प्राप्त होता है। और इसी रेशम का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है, यानी मलबरी रेशम का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है, जो बॉम्बेक्स मोरी नामक कीट से प्राप्त होता है। और एरी रेशम सबसे मजबूत होता है। जो एरी रेशम है ये सबसे मजबूत होता है, परंतु यह अधिक चिकना नहीं होता है, अतः इसको अच्छा नहीं माना जाता है। और फिर नेक्स्ट है लाख का कीट या लैसिफर या ट्राइकार्डिया लक्का, तो इससे लाख प्राप्त होती है, यानी इसे लाख का कीट कहा जाता है। और ये मादा कीट हो, जो होती है यही लाख का श्रावण करती है। मादा कीट क्या करती है? लाख का श्रावण करती है। और आपको बता दें कि भारत में लाख लैसिफर लक्का नामक कीट के द्वारा उत्पन्न होती है, लैसिफर लक्का के द्वारा। और इसकी मादा विपरीत मौसम में अंडे देने के लिए पीपल है, ढाक है, बरगद है आदि वृक्षों पर सुरक्षात्मक घोंसले के निर्माण के लिए लाख का श्रावण करती है। सुरक्षात्मक घोंसले के निर्माण के लिए लाख का श्रावण करती है, याद रखेंगे। और लाख के उत्पादन में नर कीट की भूमिका गौण होती है, जबकि इसकी अधिकांश मात्रा मादा कीट के द्वारा ही उत्पन्न होती है, यानी मादाएं ही लाख का श्रावण करती हैं। और अगला कैंथरडीन बीटल जो है, इससे कैंथरडीन उत्पन्न किया जाता है या उत्पन्न करता है ये। और डेक्टाइलोपियस कोकस से लाल आलता या टैनिन प्राप्त होता है। डैक्टाइलोपियस कोका, कोका से क्या प्राप्त होता है? टैनिन प्राप्त होता है। चलिए अब हानिकारक कीटों को समझ लेते हैं। तो हानिकारक कीटों को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो तीन भागों में। पहला है मनुष्य तथा पालतू पशुओं के लिए हानिकारक कीट, फिर दूसरा है कृषि के लिए हानिकारक कीट, फिर तीसरा है खाद्य पदार्थों तथा अन्य उपयोगी वस्तुओं के विनाशकारी कीट। तो पहली हेडिंग डालते हैं मनुष्य तथा पालतू पशुओं के लिए हानिकारक कीट, यानी insects harmful to man and domestic animal. तो मनुष्य तथा पालतू पशुओं के लिए हानिकारक कीटों को कई भागों में बांटा गया है, जिसमें से पहला है खिझाने वाले कीट। खिझाने वाले कीटों के अंतर्गत अनेक प्रकार के कीट मनुष्य और पालतू पशुओं के सहवासी होते हैं, साथ साथ रह करके अपना जीवन जीते हैं। जैसे हमारे घरों में जो कॉकरोच होते हैं, लाल व काली काली चींटियां आपने देखी होंगी, झींगुर देखा होगा, ये सब क्या होते हैं? खिझाने वाले कीट होते हैं। और रात में प्रकाश के पास कई प्रकार के कीट आते हैं। बरसात में आपने देखा होगा कि इनकी संख्या बढ़ जाती है, बरसात में अधिक कीट निकलते हैं जब प्रकाश जलता है, और इनसे खाना पीना एवं काम करना कठिन हो जाता है। आप खाना पी-, खाना पीना करने लगते हैं तो उसमें भी आ जाते हैं, कोई काम करने लगते हैं, पढ़ने वगैरह लगते हैं तब भी ये आ जाते हैं। तो इन कीटों से मनुष्य को कोई खास हानि तो नहीं होती है, लेकिन इनकी गंध तथा इनके शरीर का जो स्पर्श होता है वो अच्छा नहीं लगता है, और इनसे मनुष्य व पशु जो होते हैं वो खींच उठते हैं, इसलिए इनको खिजाने वाले कीट कहा जाता है, खिजाने वाले। फिर दूसरा है जहरीले कीट। तो कुछ कीट जहरीले भी होते हैं और इनसे मनुष्य और पशुओं के शरीर को बहुत ही पीड़ा होती है। जैसे ततैया आपने देखा होगा काट लेती है तो बहुत ही दर्द होता है, मधुमक्खी अगर डंक मार देती है तो दर्द भी होता है और सूजन भी हो जाती है। तो चींटी इसी तरह से है, मच्छर है आदि के काटने से भी खुजली और जलन होती है। जैसे मच्छर और चींटी काट लेते बहुत ऐसे खुजलाहट होने लगती है, तो खुजली और जलन होती है। बरसात में प्रकाश के पास आने वाली जो ब्लिस्टर बीटल होती है, जब बरसात होती है तो प्रकाश के पास में जो ब्लिस्टर बीटल आती है वो भी हमारे शरीर के संपर्क से अगर दब जाती है तो इसके शरीर से निकला जो स्राव होता है हमारी त्वचा पर फोले पड़ जाते हैं, फोले पड़ जाते हैं, जिससे जलन होती है। यानी इसके जो स्राव होता है उससे हमारे शरीर पर फोले पड़ जाते हैं। जो ब्लिस्टर बीटल है ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है इस पर क्वेश्चन, ब्लिस्टर बीटल या लिट्टा। और फिर नेक्स्ट हेडिंग परजीवी कीट या पैरासिटिक insects. इन्हें मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, एक तो बाह्य परजीवी और दूसरा अंतः परजीवी। बाह्य परजीवी यानी एक्टोपैरासाइट्स और अंतः परजीवी यानी एंडोपैरासाइट्स। जो बाह्य परजीवी होते हैं, जो एक्टोपैरासाइट होते हैं, ये मनुष्य एवं पालतू पशुओं या पक्षियों के शरीर पर बाहर रह करके अपना जीवन जीते हैं। जैसे जूं, जूं को आपने देखा होगा, जैसे जूं होता है, और ये मनुष्य और पालतू पशुओं के बालों, पक्षियों के पंखों के बीच में चिपके रहते हैं और ये पंखहीन होते हैं। जूं के पंख नहीं होते हैं, पंखहीन होते हैं। और मनुष्य में इनकी दो प्रमुख जातियां पाई जाती हैं। अगर पूछा जाए कि मनुष्य में दो प्रमुख जातियां कौन सी है या एक प्रमुख जाति कौन सी है, तो दो प्रमुख जातियां आपको बता देते हैं। एक तो है सिर की जूं, सिर की जूं, फिर दूसरा है धड़ की जूं जिसे चीलर कहा जाता है। फिर अगला है पिस्सू। तो ये पार्श्वों में चपटे, पंखहीन, फुदकने वाले कीट होते हैं। जो पिस्सू होते हैं, जैसा कि आप लोगों को चित्र में दिख रहा है, जो पिस्सू होते हैं ये पार्श्वों में चपटे, पंखहीन, फुदकने वाले कीट होते हैं। ये भी स्तनधारियों के बालों में, पक्षियों के परों के बीच में पाए जाते हैं। जो स्तनधारियों के बाल होते हैं, जो पक्षी के पर होते हैं, उसके बीच में पाए जाते हैं और रुधिर को चूसते हैं। चूहे का पिस्सू भी होता है, रैट फ्ली भी होता है, चूहे का पिस्सू। और मनुष्य में प्लेग नामक महामारी फैलाता है। जो चूहे का पिस्सू है ये मनुष्य में प्लेग नामक बीमारी फैलाता है। और मनुष्य का पिस्सू तो त्वचा को जगह जगह नोच कर घाव भी बना देता है। फिर नेक्स्ट है खटमल या बेडबग। तो यह भी भूरा, चपटा तथा पंखहीन कीट होता है। यह चारपाइयों, फर्नीचर आदि की दरारों में छिपा रहता है और प्रायः रात में मनुष्य का खून चूसता है। इसके काटने से शरीर में बेचैनी एवं जलन होती है और निद्रा भी नहीं पड़ती, यानी निद्रा में विघ्न पड़ता है, हम लोग जग जाते हैं। तो यह भी संक्रामक रोगों को फैलाता है। जो खटमल होता है ये भी संक्रामक रोगों को फैलाता है। तो ये तो हो गए बाह्य परजीवी। अगर अंतः परजीवी को देखा जाए, एंडोपैरासाइट को देखा जाए, तो कुछ परजीवी कीट मनुष्य और पशुओं की त्वचा में घुसकर घाव बना देते हैं। जो त्वचा होती है उसके अंदर ही घुस जाते हैं, घाव बना देते हैं। इनमें पालतू पशुओं की बाघाई जो मक्खी होती है, बाघाई मक्खी है या बोट फ्लाई है। फिर ये ताजा घावों के जरिए पोषक की त्वचा में घुसकर सुरंग बना देते हैं। भेड़ों और घोड़ों की बाघाई मक्खियां पोषक की नाक में अंडे देती हैं। जो भेड़ों की और घोड़ों की बाघाई मक्खियां होती हैं ये पोषक की नाक के अंदर अंडे देती हैं और लार्वी नासी गुहाओं में रहती हैं। जो लार्वी नासल कैविटीज होती हैं उसी में रहती हैं। फिर नेक्स्ट है रोग फैलाने वाले कीट। रोग फैलाने वाले कीटों में मनुष्य एवं पालतू पशुओं के लिए सबसे घातक कीट होते हैं रोग फैलाने वाले कीट, जो भयंकर संक्रामक रोगों के कीटाणुओं, वायरसों आदि को फैलाते हैं। और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार संक्रामक रोगों से मरने वाले मनुष्यों में आधों के रोग कीटों के द्वारा फैलाए गए होते हैं। मतलब जो संक्रामक रोगों के द्वारा मनुष्य मरते हैं उसमें से आधे लोग जो मरते हैं वो कीटों के द्वारा फैलाए गए संक्रामक रोगों से मरते हैं। चलिए कुछ प्रमुख कीटों को जान लेते हैं जो रोग फैलाते हैं। तो पहला है घरेलू मक्खी या हाउस फ्लाई, या इसका जंतु वैज्ञानिक नाम मुस्का डोमेस्टिका होता है और यह रोग फैलाने में सर्वोपरि है, सबसे ज्यादा रोग फैलाती है। इसके द्वारा फैलाए जाने वाले प्रमुख रोगों में आमातिसार या एमेबियासिस डिसेंट्री जिसको कहा जाता है, हैजा, अतिसार, कोथ, सुजाक, कोढ़, टाइफाइड, तपेदिक आदि ये रोगों को फैलाती है। अगर मच्छर को देखा जाए, मॉस्किटो को देखा जाए तो ये कम से कम चार पांच बीमारियों को फैलाता है, जैसे मलेरिया है, फील पांव है, दंडक ज्वर है, पीतक ज्वर है। इन सभी ज्वरों के बारे में, इन सभी बुखारों के बारे में हमारे चैनल में अलग से एक एक करके वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। मलेरिया की लाइफ साइकिल भी अपलोडेड है। फिर नेक्स्ट है चूहा फ्ली या रैट फ्ली, तो यह ताउन या प्लेग की महामारी को फैलाता है, ताउन या प्लेग की महामारी को, और यह चूहों के शरीर पर पाई जाती है। फिर है सीसी मक्खी। सीसी मक्खी ये अफ्रीका की घातक निद्रा रोग की फैलाने वाली मक्खी होती है, निद्रा रोग को फैलाती है, स्लीपिंग सिकनेस नामक रोग पैदा करती है जो सीसी मक्खी होती है। फिर है सैंड फ्लाई या बालू मक्खी कहा जाता है, तो यह मक्खी काला आजार तथा फोड़े का रोग फैलाती है, काला आजार नामक रोग फैलाती है, फोड़े का रोग फैलाती है जो सैंड फ्लाई होती है। ऐसे जो खटमल होते हैं, बेडबग होते हैं, ये रुधिर चूसने के अतिरिक्त टाइफस रिलैप्सिंग ज्वर तथा कोढ़ फैलाते हैं। टाइफस रिलैप्सिंग ज्वर और कोढ़ यानी लेप्रोसी फैलाते हैं। फिर नेक्स्ट है शरीर के जो जू होते हैं, ये भी रुधिर चूसने के अतिरिक्त टाइफस, ट्रेंच ज्वर तथा रिलैप्सिंग ज्वर के घातक रोगों को फैलाने का कार्य करते हैं। चलिए अब कृषि के लिए हानिकारक कीटों को समझ लेते हैं, अर्थात insects हार्मफुल ऑफ एग्रीकल्चर को जान लेते हैं। तो खाने के लिए यानी मनुष्य भोजन के लिए कृषि द्वारा भूमि से अनाज है, फल है, सब्जियां हैं आदि पैदा करता है। मनुष्य भाई खाता है तो खाने के लिए क्या पैदा करता है? भूमि से अनाज बोता है, फल बोता है, सब्जी बोता है, ये सब भूमि से पैदा करता है। पैदा तो उसने अपने लिए किया, लेकिन कोई और भी खाता है उसको, यानी बहुत सारे कीट भी उसको खा जाते हैं। कोई भी फसल ऐसी नहीं होगी जिससे कीट अपना भोजन प्राप्त ना करते हों, चाहे वो पेड़ पौधों की जड़ों को खाकर करते हों, चाहे वो तनों को खाकर करते हों, पत्तियों, फलों, फूलों आदि किसी न किसी चीज को खाकर वो करते हैं। तो कृषि के लिए हानिकारक कीटों को कई भागों में बांटा गया है, जिसमें से पहला है पौधों को कुतरने वाले कीट। जैसे पहला है टिड्डी। तो टिड्डी हम सभी लोग जानते हैं कि पूरे पूरे खेतों की फसल को खाकर चट कर देने वाले टिड्डी दल होते हैं। जो टिड्डी दल बहुत से बड़े बड़े चलते हैं वो पूरे पूरे दल क्या करते हैं कि खेतों को ही चट कर डालते हैं। फिर अगला है आलू कटवी या कजरा पिल्लू। तो पोटैटो या ग्राम कटवॉर्म जो होते हैं, ये मटमैला सा होता है पतंगा, मटमैला सा। और रबी की फसलों को, रबी की फसलें कौन कौन सी होती हैं? जैसे चना है, गोभी है, तंबाकू है, मूंगफली है, गेहूं है, मटर है, आलू है, ये सब क्या होती है? रबी की फसलें होती हैं। तो रबी की फसलों के पौधों के तनों को भूमि के पास से चबाकर नष्ट कर देती हैं, उनके तने ही खा जाती हैं। फिर अगला है लाल कद्दू बीटल, रेड पंपकिन बीटल जो होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, यही है लाल कद्दू बीटल। तो यह सीताफल या कद्दू, ककड़ी, तोरई, लौकी आदि के पौधे को खाकर नष्ट कर देता है। और फिर अगला है राइनोसेरास बीटल, यह नारियल की पत्तियों को कुतर कर नष्ट करता है, जो राइनोसेरास बीटल होता है। फिर नेक्स्ट भाग है पौधों का रस चूसने वाले कीट। पहला है कपास का झांगा। जो कपास का झांगा है या रेड कॉटन स्टैनर है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, यही है कपास का झांगा। और यह खटमल जैसा एक लाल कीट होता है, खटमल के जैसा होता है, लाल सा कीट होता है, जो कपास के पौधों की पत्तियां एवं बीजों का रस चूसता है और इससे कपास में धब्बे पड़ जाते हैं। यह तंबाकू है, भिंडी है, शकरकंद है आदि के कच्चे बीजों का भी रस चूस लेता है। बीजों का रस चूस लेता है तो बीज भी समाप्त हो जाते हैं। फिर नेक्स्ट है गन्ना पर्णी फुदकी या गन्ना पर्ण फुदकी। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, ये है गन्ना पर्ण फुदकी, पायरिला जिसे कहा जाता है, पायरिला। और यह एक छोटा सा पतंगा होता है या मॉथ होता है जो गन्ने की पत्तियों एवं तने का रस चूसता है। जो गन्ना होता है उसकी पत्तियों को, उसके तने को, रस को चूसता है, जिसका मॉथ होता है पायरिला। और इसकी गिटार गन्ने में जगह जगह सुराख बना देती है। जो गिटार होती है वो क्या करती है, गन्ने में जगह जगह पर छिद्र कर देती है, सुराख बना देती है। इससे गन्ने की जो वृद्धि होती है वो रुक जाती है, गन्ना बड़ा नहीं होता है और सूख कर समाप्त हो जाता है। फिर अगला है गन्ने की लाही। तो यह एक प्रकार की मक्खी होती है जो गन्ने की लाही है और गन्ने का रस चूसती है। फिर नेक्स्ट है चावल की गंधी यानी राइस बग। तो एक खटमल जैसा बग होता है, जैसे खटमल होता है बिल्कुल उस तरीके का होता है और धान की बालियों के कच्चे बीजों का रस चूसकर उन्हें नष्ट कर देता है। फिर नेक्स्ट है गोभी का चेम्पा यानी कैबेज एबिट। तो यह गोभी, सरसों आदि के तनों एवं फलों का रस चूस डालता है। गोभी है, सरसों है, इसके तनों के रस को चूस लेता है, फलों के रस को चूस लेता है। ऐसा ही एक चेम्पा सरसों, मूली आदि पौधों पर भी पाया जाता है। तो इन जैसे भाई तने का रस चूस लिया, फलों का रस चूस लिया तो समाप्त हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। फिर अगला है काला सुंदर। तो यह धब्बेदार काला सा बग सलजम, मूली, गाजर, गोभी आदि की पत्तियों और टहनियों का रस चूसकर इन्हें सुखा देते हैं। फिर नेक्स्ट है आम का तेला या लासी। तो यह बग आम की कोमल टहनियों को, उनकी कलियों का रस चूसता है। जो लासी होती है, जो आम का तेला होता है या मैंगो लीफ हॉपर जो होता है, ये आम की कोमल टहनियों का, कलियों का रस चूस डालता है, जिससे आम की बौर नष्ट हो जाती है और आम नहीं लगते हैं। फिर नेक्स्ट समूह है पौधों में धंसकर उन्हें खोखला बनाने वाले कीट। तो अनेक प्रकार के कीट जो कैटरपिलर होते हैं कीटों के, वे पौधों के विभिन्न भागों में घुस जाते हैं और घुसकर उन्हें खोखला बना देते हैं, जिससे वो सूखकर नष्ट हो जाते हैं। जैसे कपास की सुरही होती है, कपास का जो कीड़ा होता है ये भी ऐसा ही करता है। ईख का गिडार भी यही करता है, मक्का बेधक भी यही करता है और चने का गिडार जो होता है ये क्या करता है, ये भी अरहर, टमाटर, तंबाकू आदि के तनों को खोखला कर देता है। और फिर है गेहूं की हेसियन मक्खी। तो एक प्रकार की छोटी मक्खी होती है और इसकी लार्वी जो होती है गेहूं के तने में घुसकर उसको अधिक खोखला बना देती है। चलिए अब जानते हैं खाद्य पदार्थों तथा अन्य उपयोगी वस्तुओं के विनाशकारी कीटों को। तो हाउस होल्ड पेस्ट को जान लेते हैं। फूड पेस्ट को देखा जाए तो हमारे खाद्य भंडार में कीट सबसे अधिक हानि पहुंचाते हैं और ये कीट कोलियोपटेरा तथा लेपिटोपटेरा के सदस्य होते हैं। कोलियोपटेरा और लेपिटोपटेरा जो गण होता है इसके सदस्य होते हैं। इनमें से घुन प्रमुख है, घुन है, खपरा है, घोरा है, गुबरैला है, सुरैरी है। ये पतंगे जो होते हैं, ये मौत जो होते हैं, ये सब यही नुकसान करते हैं। और ये गेहूं, चावल, चना, मटर आदि अनाजों के दानों में भी छेद कर देते हैं। छेद करके उसी में अंडे रखते हैं और जब लार्वा बनती तो और भी अंदर वो घुस जाती है, खोखला बना देती है। अगर दीमक को देखा जाए, टर्माइट को देखा जाए तो खाद्य पदार्थों के अतिरिक्त या अन्य उपयोगी वस्तुओं को हानि पहुंचाने वाले कीटों में से एक है। यह सेल्यूलोज का शौकीन होता है, सेल्यूलोज को खाता है। यह कागज, धान्यों, किवाड़ों, फर्नीचर आदि लकड़ी की वस्तुओं पर आक्रमण कर देता है और लकड़ी की वस्तुओं को खा डालता है। फर्श या दीवारों में भी घुस जाता है, उन्हें भी खराब कर देता है। बागों एवं खेतों में आपने देखा होगा आम के पेड़ होते हैं, सेब होता है, नारियल होता है, इन पर भी आक्रमण कर देता है, इनको भी खत्म कर देता है। और इसकी आंत में उपस्थित ट्राइकोनिम्फा नामक सहजीवी प्रोटोजोअन सेल्यूलोज के पाचन में सहायता करता है।